माधार एप वो सभी बातें जो आपको जानना चाहिए आधार एप लॉंच हो गया है यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथोरिटी अफ इंडिया यूईडी ए आई ने इंड्रोयर्ट स्मार्च पोन्स के लिए माधार पेश किया है जिसे फ्री डाउनलोड किया जा सकता है इस एप से अब आप स्मार्च पोन्स पर ही अपने आधार कार्ट से जुड़ी जानकारिया ले सकते हैं गौर तलब है कि आधार के आधिकारिक विटर हैंडल से ट्वीट किया गया है जिसमें इसके बारे में बताया गया है इसके मताबिक अब यूजर्स अपना आधार मोबाइल पर कहीं भी लेडा सकते हैं इस एप में सबसे पहले आपको अपना आधार ऑथेंटिकेट करना होगा नाम देट ऑफ बर्थ जेंडर फोटो और एड्रे एप डाउनलोड के बाद पहले स्टेप के और पर एक पासवर्ग बनाना होगा इसके बाद आपको आधार कार्ड नमबर दर्ज करना होगा इसके बाद आपके रजिस्टर मुबाइल नमबर पर OTP मिलेगा जिसे यहां इंटर करना होगा OTP आथेंटिकेशन के बाद आपके आधार की तमाम जानकारी यहां मिलेगी फिलहाल यह एप बीटा वर्जन में है और अभी शायद आप इसके सभी फीचर्स यूज न कर पाएं आयस पर यह एप कब आएगा इसकी की जानकारी नहीं है लेकिन जल्द ही इसे आईफोन के लिए भी लॉंच किया जा सकता है इस एप की जानकारी में लिखा है कि यह सिर्फ उन यूजर्स के लिए ही जिनका मुबाइल नंबर आधार के साथ रेजिस्टर किया हुआ है इस एप के जरिये यूजर्स अगर चाहें तो अपने बायो मैट्रिक्स डेटा को लॉक क्या अनलॉक कर सकते हैं रिपोर्ट्स के मताबिक इस एप में अगर आपने अपना आधार प्रोफाइल बना लिया है और रेजिस्टर कर लिया है तो आपको आधार की हार्ड कॉपी लेकर नहीं चलना होगा यूजर्स इस एप में दिये गए QR कोड और पासवर्ग से सुरक्षित एक डेटा शेर कर सकते हैं जहां इसकी जरूरत होती है इस एप के जरिये यूजर्स अपने प्रोफाइल को अपडेट भी कर सकेंगे हाला की इसके लिए रिक्वेस्ट सेंध होगी और आधार द्वारा अप्रूव होने के बाद ही ऐसा होगा